हेलो साथियों, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमारे सभी कक्षा दसवीं वाले दोस्त, हमारा पेपर जो रहेगा विज्ञान विषय का पिचहत्तर नंबर का पेपर उन्नीस मार्च उन्नीस मार्च को आप देने वाले हैं विज्ञान का पेपर। ये आप सभी को अच्छे तरीके से विदित है। हाँ बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। कौन कौन लाइव क्लास में जुड़ चुका है ज़रा कमेंट बॉक्स में बता दो। कौन कौन स्टूडेंट्स हमारे लाइव क्लास में आ चुके हैं भैया, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना है। जल्दी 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 सभी कमेंट बॉक्स में बता दो, उसके बाद हमारी लाइव क्लास शुरू होने वाली है। जल्दी करिएगा, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कितने स्टूडेंट्स हमारे लाइव क्लास में आ चुके हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको जो बताने वाला हूँ, क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन करवाने वाला हूँ। पेपर आपका उन्नीस मार्च को रहेगा। आप जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जो भी हमारे दोस्त इस वीडियो को जहाँ से भी देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर लिखिएगा और आपने अभी तक किस प्रकार से अपनी तैयारी की है ये भी आपको बताना है। चलिए स्टूडेंट्स, तो हम बिना देर के शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि ऑल सब्जेक्ट के वीडियो आपको मिलते रहे तो चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और वार्षिक परीक्षा की तैयारी आप बहुत ही शानदार कर सको। चलिए स्टार्ट करते हैं हम पहले प्रश्न से। क्वेश्चन नंबर आपका पहला रहेगा, जिसके सभी प्रश्न और उत्तर आपके सामने आपको मिलेंगे।
सबसे बढ़िया आप लोगों के लिए ये भी रहेगा कि यहाँ पर आपको जो पेपर मिलेगा वो पूरा जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों ही वर्जन में मिलेगा। जैसे क्वेश्चन नंबर आप पहले देखेंगे, एक वाक्य में उत्तर देना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं। तो चुंबक के जो ध्रुव होते हैं वो होते हैं दो। तारों को, तारों का टिमटिमाना किस प्रक्रिया का उदाहरण है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा अपवर्तन। दर्पण सूत्र लिखिए। तो दर्पण का जो सूत्र होता है वो होता है एक बटा एफ बराबर एक बटा वी प्लस एक बटा चार।
लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक लिखिए। तो लेंस की क्षमता का जो एसआई मात्रक है वो है डाई आफ्टर। डाई आफ्टर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मनुष्य के वृक्क किस तंत्र के भाग हैं? उत्सर्जन। उत्सर्जन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस अभिक्रिया में अपचयन तथा उपचयन दोनों अभिक्रियाएं होती है उस अभिक्रिया का नाम लिखिए। रेडॉक्स। उसका नाम क्या है? रेडॉक्स आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी आप आंसर समझ सकते हैं और आंसर आपके यही रहेंगे। चलिए अब देखेंगे हम सही विकल्प। तो लोहे में जंग लगना एक उदाहरण है। लोहे में जंग लगना जो उदाहरण है वो है उपचयन अभिक्रिया का। एक धातु जो चाकू से आसानी से काटी जा सकती है उसका नाम है सोडियम। एक स्वस्थ मनुष्य के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है 25 सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, विद्युत धारा का जो मान होगा वो होगा बहुत अधिक बढ़ जाता है। निम्नलिखित में से कौन से समूहों में केवल जैव निम्नीकरणीय पदार्थ है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फलों के छिलके, केक, नींबू का रस। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है। तो विद्युत आवेश का जो एसआई मात्रक है उसका नाम है कुलाम। कुलाम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे यही आंसर लगाएंगे अपने। प्रश्न नंबर तीसरा जिसमें हम रिक्त रिक्त स्थान देखेंगे। जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं हम ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। व्यंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र होता है तो इसका होता है C A O C L two. शुद्ध सोना कैरेट का होता है। शुद्ध सोना जो होता है वो चौबीस कैरेट का होता है। वे सभी पराक्रम जो सम्मिलित रूप से अनुरक्षण का कार्य करते हैं कहलाते हैं जैव पराक्रम।
प्रतिबिंब की ऊंचाई और बिंब की ऊंचाई का अनुपात कहलाता है, तो ये कहलाता है आवर्धन, आवर्धन कहलाता है। सभी हरे हरे पौधे जिनमें प्रकाश संश्लेषण की क्षमता होती है वो कहलाते हैं स्वपोषी या फिर उसे हम प्रकाश संश्लेषी कहते हैं। आगे आप बढ़ सकते हैं यहाँ पर और सत्य फत्य देख सकते हैं। हीरा सर्वाधिक कठोर पदार्थ है, तो इसमें आप सत्य लिखेंगे, ये लिखा है सत्य। स्त्रियों में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं, असत्य। मस्तिष्क को दो भागों में विभाजित किया गया है, असत्य, क्योंकि तीन भागों में किया गया है, अग्र मस्तिष्क, पश्चिम मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक ओम है, तो इसका आंसर भी आपका सत्य हो जाएगा। वे पदार्थ जो जैविक पराक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं जैव निम्नीकरणीय कहलाते हैं, सत्य। उत्तल दर्पणों का उपयोग सामान्यतः वाहनों के पश्च दृश्य पश्च पश्च दृश्य दर्पण के रूप में किया जाता है, तो इसका आंसर भी आप सत्य लगाएंगे। राइट और कट का निशान आपको एग्जाम में नहीं लगाना है, जहां राइट लगाए वहां पर आपको सत्य लिखना है और जहां पर कट का निशान लगा है वहां पर आपको असत्य लिखना है, ध्यान रखिएगा इस बात का। चलिए यहाँ पर हम सत्य असत्य को पूरा कर चुके हैं, अब जोड़ी देखेंगे। हेक्सेन, तो इसका जो रासायनिक सूत्र है वो है C C six H fourteen. खट्टा दूध दही, तो लैक्टिक अम्ल पाया जाता है इसमें। और गाइटर आयोडीन की कमी, और प्लाजोड प्लाज्मोडियम, इसको आप मिलाएंगे बहुविखंडन। लिंग गुणसूत्र, तो इसको आप मिलाएंगे एक युग्म या एक जोड़ी। मानव नेत्र रेटिना, इस प्रकार आपकी जोड़ी मिल जाएगी। आगे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो दो नंबर के क्वेश्चन और तीन तीन नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे। हिंदी और इंग्लिश मीडियम में पूरा क्वेश्चन पेपर है ये, एक से लेकर तेईस तक। साथ ही मैं बता दे पूछना चाहूँगा आप लोगों से कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। सभी स्टूडेंट्स जो जो इस वीडियो को देख रहे हैं कहाँ से इस वीडियो को आप देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको अन्य सब्जेक्ट के वीडियो भी मिल सके। साथ ही आपको और वीडियो किस विषय पर चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी इम्पोर्टेंट वीडियोस, प्लेलिस्ट सबके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, टेलीग्राम की भी दे रखी है, वहाँ सब ज्वाइन कर सकते हैं, पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, देख सकते हैं आप। और जिन जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक अवश्य करें ताकि आपको इसी प्रकार इम्पोर्टेंट आपकी एग्ज़ाम से संबंधित वीडियोस हम आपको लाते रहते हैं। इन वीडियोस के माध्यम से आप अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। देख सकते हैं ये पूरा क्वेश्चन पेपर हो चुका है तेईस का तेईस ही। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जल्दी ही आप लोगों के जो कमेंट आएंगे उसके अकॉर्डिंग आपको वीडियो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। धन्यवाद।